इंग्लिश बोलना सीखने के लिए सबसे पहले हमें यह ज़रूरी है कि हमें ए बी सी डी आनी चाहिए और क, ख और अ, आ, ई की मीनिंग कक्का किक्की की पूरी मीनिंग याद रहनी चाहिए। तभी हम इंग्लिश बोलना सीख सकते हैं। इंग्लिश बोलना सीखने के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। दूसरा, हिंदी मात्राओं के लिए उपयोग में होने वाले अक्षर जैसे आ का मीनिंग ए होता है, ई का आई होता है, बड़ी ई का डबल ई होता है, ऊ का यू होता है, बड़ा ऊ का यू डबल ओ हो सकता है और ए का ई होता है, ऐ का ए आई होता है, ओ औ का ओ होता है, औ का ए यू होता है, अ का एन होता है, अ का ए एच होता है। हिंदी में अ से स्वर, अ के स्वर में बोले जाने वाले अक्षर से अंग्रेज़ी में लिखते समय अ की मात्रा ए लगती है, परंतु अंतिम अक्षर पे नहीं लगती, जैसे चरण को लिखते समय इसी प्रकार करण को लिखते समय एन के बाद ए नहीं लगता है। संख्या नंबर। संख्या नंबर अंक दो प्रकार के होते हैं, अरबी अंक, रोमन अंक। रोमन अंक का प्रयोग संख्याओं को संक्षिप्त करने के लिए किया जाता है। क्लास के आगे रोमन अंक लिखा जाता है, जैसे क्लास सेवन ऐसे शुद्ध है। पार्ट ऑफ़ स्पीच कई शब्दों को मिलाकर एक वाक्य बनता है। व्याकरण के अनुसार यदि शब्द क्रम से रखे गए हों तो वाक्य का अर्थ स्पष्ट हो जाता है। वाक्य में रखे गए शब्द अलग अलग होते हैं, उनके कार्यों भी अलग अलग होते हैं। कार्य के अनुसार निम्न भागों में विभक्त किया जाता है, इन्हें पार्ट ऑफ़ स्पीच कहते हैं। पार्ट ऑफ़ स्पीच आठ प्रकार के होते हैं। पहला नाउन, दूसरा pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection.
Interjection.
पहला है नाउन। नाउन मतलब संज्ञा। संज्ञा किसी वस्तु, स्थान, गुण के नाम को संज्ञा कहते हैं, जैसे राम, मोहन, करण। किसी शहर में दिल्ली, कोलकाता, लखनऊ, इलाहाबाद, ये सब हो गया। और दूसरा है प्रोनाउन। सर्व प्रोनाउन मतलब सर्वनाम। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं, जैसे she, his, him, he, इत्यादि। वर्ब मतलब क्रिया। जिन शब्दों में किसी काम का होना पाया जाता है उसे क्रिया कहते हैं, जैसे खाना, पीना, सोना, उठना, बैठना, जागना, नहाना, रोना, गाना।
खेलना।
एडजेक्टिव चौथा है एडजेक्टिव मतलब विशेष। जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम के विशेषता को प्रकट करते हैं एडजेक्टिव कहलाते हैं, जैसा काला, मोटा, गोरा, लंबा, चौड़ा, डरपोक, सुंदर, ईमानदार, बुद्धिमान। एडवर्ब मतलब क्रिया विशेषण। जो शब्द किसी विशेषण क्रिया या किसी अन्य क्रिया विशेषण की विशेषता बताता है उसे क्रिया विशेषण कहलाता है, जैसे ज़ोर से, धीरे से और बहुत अधिकता से, शांतिपूर्व। छठवां है प्रीपोजिशन संबंध बोधक। जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम के पूर्व प्रयुक्त होकर किसी दूसरे संज्ञा या सर्वनाम से उसका संबंध प्रकट करता है वह प्रीपोजिशन कहलाता है, जैसे मैं, पर, से, को इत्यादि। और सातवां है कंजंक्शन समुच्चय बोधक। जो शब्द किन्हीं दो उपवाक्यों के जोड़ कर या दो नाउन्स को जोड़कर अथवा या दो प्रोनाउंस को जोड़कर एक बड़े वाक्य के रूप में बदल लेते हैं उसे कंजंक्शन कहते हैं। आठवां है इंटरजेक्शन। भाव प्रकट करने वाले वे शब्द जिनसे आश्चर्य, दुख, हर्ष प्रकट होता है इंटरजेक्शन कहलाता है, जैसे आह, ओहो, अरे, वाह, हाँ, वाह, शराब इत्यादि। उपयुक्त आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच की परिभाषा सुनो और उसकी स्पेलिंग लिखो। हेलो हाय फ्रेंड्स, आप ये लोग मत समझिए कि मैं आप लोगों को किताब से सिखा रही हूँ। अभी मेरे पास ब्लैक बोर्ड नहीं, इसलिए मैं बुक से पढ़ा रही हूँ। अगर मेरे पास पैसा हो जाएगा तो मैं ब्लैक बोर्ड लेकर उस पर सिखाऊँगी। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो, और शेयर भी करिए। मेरे वीडियो पे कमेंट करिए, अगर कोई गलती हो तो उसे बताइए।